Hello everyone, I am Dharmen, trainer of AiHouse India. आज हम AiHouse software में मिरर को क्रिएट करेंगे और हम AiHouse में देखेंगे कि मिरर को हम कैसे क्रिएट करते हैं। तो अब हम चलते हैं इसके इंटरफेस पे। ये हमारा AiHouse का इंटरफेस है जिसमें हम एक बाथरूम का प्लान क्रिएट कर लिए हैं। आप देख सकते हैं जो स्क्रीन पे आपको शो हो रहा है। और हम पहले एक स्लाइडिंग डोर को इंस्टॉल कर लेते हैं, फिर इसके बाद इस वॉल पे हम मिरर को क्रिएट करेंगे। तो हम एक स्लाइडिंग डोर को सिलेक्ट कर लेते हैं और इसकी लेंथ को हम कम कर लेते हैं, 1200 हम रख लेते हैं इसकी लेंथ को। और इसके बाद हम इस वॉल पे हम मिरर को क्रिएट करेंगे। तो हम रूमिंग मोड में चलते हैं और एक व्यू को हम फिक्स कर लेंगे ताकि वॉल जो हमारी है सीधी एलिवेशन में रहे। और फिर इसके बाद हम सेव कर लेंगे उस व्यू को, एडजस्ट कर लेते हैं पहले व्यू को, इसे क्रॉस कर लेते हैं। फिर इसके बाद हम सेव कर लेते हैं इस व्यू को। अब इसके बाद यहाँ से हम हाइड कर लेते हैं क्राउन को और स्कर्टिंग को, ये हम हाइड कर लिए। अब इसके बाद इसी वॉल पे हम क्रिएट करेंगे मिरर को। तो अब हम चलते हैं कस्टमाइज़ में। उसके बाद हम आते हैं सीलिंग पे, इस पे हम डबल क्लिक करेंगे वॉल पे, तो हम बैकग्राउंड वॉल डिज़ाइन पे आ जाएंगे। और ये साइड में जो पॉपअप है इसे हम जूम कर लेते हैं ताकि हम इधर जब मिरर को क्रिएट करेंगे तो इसका लाइव शो होता रहे साइड में। अब इसके बाद हम इस पर हम क्लिक करेंगे प्लान पे, और इसके बाद प्लान पे क्लिक करने के बाद हम रेक्टेंगल को ड्रॉ करेंगे। रेक्टेंगल ले लिए और हम कोई भी एक साइज़ को हम ले लेते हैं। यहाँ पर हम रेक्टेंगल को ड्रॉ कर लेते हैं। फिर इसके बाद यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टी का एक लेआउट ओपन हो जाता है जहाँ से हम कस्टमाइज कुछ कर सकते हैं। और हम मिरर को सिलेक्ट करके इसको हम इसके बीच में ऑफसेट कर लेते हैं ताकि इसके साइड का एक हम बॉर्डर क्रिएट करेंगे कलर में। तो हम 50 का बॉर्डर क्रिएट कर लेते हैं और इसके बीच में हम सिलेक्ट करके हम 20 कर लेंगे ऑफसेट, 20 का ऑफसेट कर लिए। और ये 25 को जो साइड में बॉर्डर है इसे हम कलर फिल करेंगे बाद में, अभी वो भी हम दिखाते हैं। तो ये हमारा एक मिरर का शेप क्रिएट हो चुका है जो आप देख सकते हैं पॉपअप में दिख रहा है।
अभी इसके बीच में हम मिरर का टेक्सचर देंगे, जो अब हम बैक बैक कर लेते हैं। बैक करने के बाद हम पहले इसके बॉर्डर को क्लियर करते हैं। आप कहीं कलर भी दे सकते हैं और क्लाउड में जा कर के मैं फेवरेट में एक फ़ोल्डर बनाया हूँ पेंट के नाम से, उसमें कुछ कलर्स कलेक्ट कर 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 करके रखा हूँ, जिसे हम ड्रैग करके उसके बॉर्डर पे फिल कर देते हैं। इसे हम ड्रैग करके इसके बॉर्डर पे फिल कर दिए। अब इसके बाद इसके बीच की जो एरिया है इसे हम मिरर देंगे। हम आते हैं पब्लिक में, पब्लिक पे आने में डेकोरेटिव पिक्चर में यहाँ पे आप देख सकते हैं मेटेलिक ग्लास है। यहाँ पे सारे कैटेगरी के ग्लास आपको मिलेंगे, जो एक आइकॉन पे सिलेक्ट करेंगे तो इसका पूरा डिटेल आपको शो होगा। या आप यहाँ पे नेक्स्ट करके मिरर या ग्लास को सिलेक्ट कर सकते हैं, या सर्च बार में जा कर के आप वहाँ टाइप भी कर सकते हैं उस मटेरियल का नाम। जैसे मैं अभी सर्च करके दिखाता हूँ, यहाँ सर्च बार में यहाँ पे हम टाइप करते हैं मिरर मैप। यहाँ मिरर मैप में टाइप कर दिया और उससे रिलेटेड जो भी होंगे वो आपकी स्क्रीन पे शो हो जाएंगे। और इसे आप ड्रैग करके कोई भी मिरर आप दे सकते हैं, जैसे मैं दिखाना चाहूँगा इसे मैं ड्रैग करके, या आप दूसरा कुछ मिरर देना चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं। जैसे ये फिल हो गया, इसके साइड में हम फिल कर देते हैं। आप देख सकते हैं ये हमने एक पिक्चर को रेंडर किया हुआ है। आप भी इसी तरह एक कोशिश कर सकते हैं AiHouse Software से।